Hello friends, welcome to my channel Monica's fruitful care. कैसे हैं आप? I hope आप सब ठीक होंगे और अपना और अपनी फैमिली का पूरा पूरा ध्यान रख रहे होंगे। तो स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। व्यस्त रहेंगे तो मस्त रहेंगे और मस्त रहेंगे तो स्वस्थ रहेंगे। और इस व्यस्त और मस्त और स्वस्थ रहने के बीच में आपको अपने वैक्सीनेशन को भी लगवाना है। कोविड नाइन्टीन का वैक्सीनेशन अगर आपने अभी तक नहीं लगवाया तो प्लीज़ ज़रूर लगवाइए, और क्योंकि ये आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए बहुत ही ज़रूरी है। और जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को देख रहे हैं, मेरी वीडियो को देख रहे हैं, तो मैं Monica अपने channel Monica's fruitful care में आप लोगों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आप लोगों ने अगर अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को पहले SUBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आप भी मेरी इस सुंदर सी ब्यूटीफुल यूट्यूब फैमिली का एक पार्ट बन सकें, एक प्यारे से मेंबर बन सकें। आज मैं आप लोगों के साथ SHARE करने वाली हूँ Kamada का अंडर आई जेल का review, जो कि मैंने लास्ट सिक्स मंथ्स में इसको यूज़ कर रही हूँ। एक पैक मैं इसका जो है वो यूज़ कर चुकी हूँ और सेकंड पैक मैंने वापस इसका मंगवाया है। मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा, इसलिए मैंने इसका सेकंड पैक मंगवाया है। तो ये है, इस तरह की पैकिंग में आता है। तो मैं इस बार आपको पैकिंग दिखा रही हूँ। तो ये इस तरह की कार्टन पैकिंग में आता है। 50 ग्राम की ये पैकिंग है और 339 का इसका जो है अमेज़ोन का प्राइस है। अमेज़ोन पे जो प्राइस होते हैं वो जो होते हैं वो फ्लैक्चुएट होते रह जाते हैं। तो अब मैं आपको इसकी जो पैकिंग है वो खोल के दिखाती हूँ। तो ये इस तरह से ये पैकिंग में खुलेगा और इसके अंदर बहुत ही प्यारा सा ये कांच का एक छोटा सा जार होता है। तो ऊपर इसकी गोल्डन लिड है, अंदर से इसको खोलते हैं तो ये इस तरह से एक और लिड आएगा इसका, और ये इस तरह से गोल्डन शेड की जो इसकी जो जेल है वो इस तरह के कलर में है। तो ये वैसे ही जेल है जैसे एलोवेरा की जेल होती है, ये थोड़ी थिक जेल है, बहुत ही बढ़िया है। कलर इसका गोल्डन में भी, क्योंकि इसमें अश्वगंधा भी है, लिकोराइस पाउडर का एक्सट्रैक्ट भी है, तो मे बी इस वजह से ये है। तो ये इस पैकिंग में आता है। अब अगर अब इसके एब्जॉर्प्शन की बात करें तो जब मैं इसको लगाती हूँ ये स्किन पर बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है। और आप एक जो लोग मेकअप करते हैं तो आप लोग मेकअप के पहले भी इसको अपने आईज़ पे लगा सकते हैं। तो जो ये बहुत ही इवन सा आपके जो मेकअप की आप उसके बाद चाहे आप कंसीलर लगाएं या आप फाउंडेशन वगैरह जो भी लगाते हैं तो बहुत अच्छे से उसको सेट कर देता है। इवन सा इसका जो होता है स्मूथ से ये इसको सेट करता है।
तो आप इसको लगा सकते हैं मेकअप से पहले भी। अब इसको मेल और फीमेल दोनों लगा सकते हैं, ऐसा जेंडर का कोई इशू नहीं है। इन्होंने ये भी इसमें मेंशन किया है कि ये वैगन है हंड्रेड परसेंट और ये एनिमल पे टेस्टेड नहीं है, जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो अगर हम इसके नेचुरल इंग्रेडिएंट्स की बात करते हैं तो इसके अंदर एलोवेरा जेल का एक्सट्रैक्ट है, इसमें टोमेटो का एक्सट्रैक्ट है, पोटैटो का एक्सट्रैक्ट है, लिकोराइस का एक्सट्रैक्ट है, अश्वगंधा का एक्सट्रैक्ट है इसके अंदर, और साथ के साथ पोटैटोज़ का भी एक्सट्रैक्ट है। तो बहुत सारे नेचुरल सी चीज़ें हैं जो कि जिनके एक्सट्रैक्ट इसमें डले हुए हैं, और ये वो चीज़ें हैं जो कि सारी के सारे हम लोग जितने भी होम रेमेडीज़ होती हैं या जितने भी हम लोग जब हम स्किन केयर की बात करते हैं तो उसमें यूज़ की जाती हैं। बहुत अमेजिंग देती हैं ये, जब इसके जो रिज़ल्ट्स होते हैं वो बहुत अमेजिंग होते हैं, क्योंकि जो पोटैटो है वो भी अंडर आई डार्क सर्कल के लिए बहुत ही बढ़िया है। एलोवेरा जेल आपकी स्किन को मॉइस्चराइज़ करती है और टोमेटो जो है वो स्किन को लाइटन करता है, लिकोराइस भी लाइटन करता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें बहुत ही अमेजिंग हैं। तो जब इसके जो मैंने इसके जो इंग्रेडिएंट्स पढ़े तो मुझे ये प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा लगा था। तो मैं अब इसको लगा रही हूँ तो मुझे ऐसे लग रहा है कि ये स्किन जो है वो मेरी rejuvinate हो रही है, स्किन मुझे फ्रेश फील होती है। आप कोई भी चीज़ लगाते हैं तो उसके रिजल्ट्स आपको मिलते ही हैं। तो ये मुझे बहुत ही बढ़िया लगा इस चीज़ में। एब्जॉर्प्शन इसकी बहुत अच्छी है और बाकी इसकी जो प्राइस की बात है तो प्राइस वाइज भी ये बहुत ही अफोर्डेबल है। वैसे तो इससे कॉस्टली वाले बहुत सारे आते हैं। ये जो प्रोडक्ट है मुझे बहुत ही बढ़िया लगा। ये स्किन को हाइड्रेट रखता है, स्किन पे किसी भी तरह की कोई ड्राइनेस नहीं होती है आपकी, जैसे कि ड्राइनेस की वजह से फिर क्योंकि आगे रिंकल्स और क्रोस फीट का जो प्रॉब्लम होता है वो भी होता है। तो आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। एक बात जो है मैं आपको क्लियर कर देना चाहती हूँ, देखिए कोई भी जो भी प्रोडक्ट हम लोग मार्केट से परचेज़ करते हैं, आपकी जो स्किन है सबकी हम लोगों की बहुत ही डिफरेंट होती है एक दूसरे से। तो जब भी कोई प्रोडक्ट हम लगाते हैं तो उसका जो रिस्पॉन्ड होता है वो वेरी करता है स्किन टू स्किन पे। तो ड्राई स्किन वालों की और सेंसिटिव स्किन वालों के ऊपर में भी कोई भी प्रोडक्ट जो है वो थोड़ा सा उनको सोच समझ के लेना चाहिए और उसका हमेशा एक patch test शुरू करना चाहिए। मेरे लिए ये प्रोडक्ट बहुत ही बढ़िया रहा है। मेरी स्किन जो है वो नॉर्मल स्किन है, ना वो ज़्यादा ड्राई है और ऑयली नहीं है, कॉम्बिनेशन और नॉर्मल स्किन के बीच में मेरी स्किन है। तो मुझे ये प्रोडक्ट बहुत ही बढ़िया लगा। साथ में ये ट्रांसपेरेंट है तो कुछ ऐसा नहीं है कि आपने लगाया उसके बाद जो है आपको इस पर कुछ अलग सा दिखाई देता है। तो मैं आपको इसको थोड़ा सा अपने हाथ पे लगा के दिखाती हूँ।
तो ये देखिए, ये मैंने यहाँ पे थोड़ा सा लिया है और मैं आपको इस तरह से, ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको लगाया है। तो ये बहुत ट्रांसपेरेंट है, ये बिल्कुल दिखाई नहीं देता। तो जेल फॉर्म में ये आता है और बहुत जल्दी ये स्किन में एब्जॉर्ब कर जाता है। तो ये ऑलमोस्ट एब्जॉर्ब कर चुका है। तो ये आपके स्किन पे सिर्फ अपना जो है स्किन को हाइड्रेट करता है, बट आपको कोई कलर नहीं देता है। बहुत ही बढ़िया है ये। मुझे पर्सनली ये प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा लगा है। इन्होंने तो ये मेंशन किया था जब मैंने ये प्रोडक्ट लिया था, जो उसके साथ में इन्होंने मेंशन किया होता है, तो उसमें ये था कि आपको इसको डे में भी लगाना है, नाइट में भी लगाना है। लेकिन ऑनेस्टली मैं सिर्फ इसको नाइट में लगाती हूँ, डे में मैं भूल ही जाती हूँ और वंस इन अ वाइल में लगाती हूँ, लेकिन ज़्यादातर मैं इसको रात में ही यूज़ करती हूँ। तभी मुझे इसके जो रिज़ल्ट्स हैं बहुत अच्छे लगे। तो ये था मेरा पर्सनल रिव्यू इसके लिए। लेकिन प्रोडक्ट ख़रीदते हुए, कोई भी चीज़ ख़रीदते हुए आप ज़रूर अपने स्किन टाइप को ध्यान में रखिए, क्योंकि वही बात मैं आपको फिर से कह रही हूँ, हर एक की स्किन जो है वो अलग से रिस्पॉन्ड करती है। तो बस ये था Kamada का जो अंडर आई जेल, जो कि मैंने आपके साथ SHARE किया। अमेजिंग है मेरे लिए और हो सकता है आपको भी ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगे। तो I hope आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। Kamada का अंडर आई जेल का मुझे बहुत अमेजिंग लगा। लेकिन कोई भी प्रोडक्ट खरीदने से पहले आप ज़रूर उस प्रोडक्ट के रिव्यू ज़रूर पढ़िए। या बहुत सारे लोगों ने अपने अलग-अलग एक ही प्रोडक्ट के लिए बहुत सारी वीडियोस बनाई होती हैं, तो मे बी आपके स्किन टाइप के हिसाब से आपको और इन चीज़ों के लिए सर्च करना चाहिए, या फिर जो मेरे बाकी साथी हैं, यूट्यूबर साथी हैं, उनकी भी वीडियोस देखनी चाहिए। तो तभी I hope आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। वीडियो किसी भी एंगल से पसंद आई हो तो प्लीज़ LIKE कीजिएगा, चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जल्दी ही जल्दी हम लोगों का मिलना जुलना होता रहे। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ जल्दी ही। Till then take care, good bye.